हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम lava idly बनाएंगे, जिसे आप molten idli या फिर suprise idli भी बोल सकते हो। इडली एक फर्मेंटेड फूड है जिसमें बहुत सारे गुड प्रोबायोटिक्स होते हैं। उसी के साथ साथ वो हमारे गट हेल्थ के लिए भी बहुत ही एसेंशियल होता है। इडली लो कोलेस्ट्रॉल फूड है। इडली में बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं, जैसे कि कैल्शियम, विटामिन ए, पोटेशियम और पोटेशियम। तो चलिए रेसिपी को देखते हैं।
इडली का बैटर बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है। इसमें हम डालेंगे टू एंड हाफ कप जितने इडली के चावल। दूसरा बाउल लेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा कप जितने आखे उड़द के दाल। अब हम एक और बाउल लेंगे और इसमें डालेंगे एक चौथाई कप जितना पोहा। यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है, इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून जितने मेथी। इन सारे सामग्रियों में हम पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से धो लेंगे। हम इसे अच्छे से धो लेंगे ताकि इसकी गंदगी निकल जाए और हमारी इडली सफ़ेद बने। इसे तीन पानी से अच्छे से धोने के बाद इन सारे सामग्रियों में पानी डाल देंगे और इसे ढक दे के छः से सात घंटे के लिए भिगोने के लिए रख देंगे। छः घंटे हो चुके हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे सारे सामग्री डबल हो गए हैं। अब हम इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है इन सारे पानी को निकाल देंगे। अगर आप इसे मिक्सी में पीस रहे हो तो हम ये सारे सामग्री को अलग अलग पीस लेंगे, फिर इसे एक साथ मिला लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा घोल कुछ इस तरह से दिखना चाहिए। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इस घोल को अच्छे से मिला लेंगे। अभी इडली का बैटर फर्मेंट होने के लिए हम इसे ढक दे के काउंटर टॉप में रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा घोल कितना अच्छे से फर्मेंट हुआ है, यानी कि घोल में बहुत अच्छी खमीर आई है। परफेक्ट और सॉफ्ट इडली बनाने के लिए बैटर में फर्मेंटेशन बहुत ही ज़रूरी है। घोल में खमीर अच्छे से तभी आएगा जब आप इसे रात भर के लिए कोई गर्म जगह में बगैर डिस्टर्ब किए इसे रख देते हैं। अब हम इस इडली के घोल को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इस बैटर की कंसिस्टेंसी को एक बार चेक कर लेंगे और ये घोल अब रेडी है इडली बनाने के लिए। इस इडली के घोल को न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला रखेंगे। lava idly बनाने के लिए हम एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट का यूज़ करेंगे, जो है गोलगप्पे। जी हाँ, पानी पूरी। यहाँ पे हम इस तरीके से बड़ा वाला गोलगप्पे का इस्तेमाल करेंगे और इसे ऐसे बीच में से छोटा सी होल कर लेंगे। यहाँ पे आपको एक खास बात का ध्यान रखना है कि आपकी पूरियां टूटी न रहे। हमें तीन lava idly बनाना है, इसके लिए हम तीन पूरियों के बीच में ऐसे छोटा सा होल बना लेंगे। बाकी जो दो पूरी बचा है हम उसे बीच में से दो भाग में तोड़ लेंगे। इन गोलगप्पे के अंदर हम सांबार को फिल करेंगे। सांबार ज़्यादा पतला या ज़्यादा गाढ़ा नहीं रहना चाहिए। यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि सांबार ज़्यादा गर्म न रहे।
बाकी दो गोलगप्पे में भी हम सांबार को इसी तरह से ऊपर तक फिल कर देंगे। यहाँ पे हमने तीन सिलिकॉन मोल्ड्स लिए हैं जिसमें हम इडली को पकाएंगे। यहाँ पे हम सिलिकॉन मोल्ड्स का इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि इडली इसमें से आसानी से निकल जाएगी। यहाँ पे अगर आपके पास सिलिकॉन मोल्ड्स न हो तो आप कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इन तीनों सिलिकॉन मोल्ड्स में जो इडली का बैटर हमने बना के रखा था वो दो टेबलस्पून जितना बैटर इसमें डालेंगे। जो गोलगप्पे को हमने सांबार से फिल करके रखा था वो सारे गोलगप्पे को इस तरह से सिलिकॉन मोल्ड्स में डाल देंगे। गोलगप्पे को मोल्ड्स में डालने के बाद जो दो पूरियां हमने तोड़ के रखे थे उसमें से हम एक छोटा पोर्शन तोड़ लेंगे और इसे होल के ऊपर रख देंगे। इसी तरह इन सारे गोलगप्पे को पूरी के पीसेस से ऐसे ढक के हम इसके होल को कवर कर लेंगे। इन गोलगप्पे को कवर करने के बाद जो इडली का बैटर हमने बना के रखा था हम इसके ऊपर डालेंगे। यहाँ पे हमें इडली के घोल से इस पूरी को अच्छे से कवर करना है। आप देख सकते हो हमारा पूरी इस घोल के अंदर अच्छे से छुप गया है। यहाँ पे हमने एक टिन लिया है। अब इस टिन के अंदर हम इस सिलिकॉन कप्स को रख देंगे और इसे स्टीम कर लेंगे। अगर आपके पास इडली स्टीमर ना हो तो यहाँ पे आप कुकर में भी स्टीम कर सकते हो। कुकर में हमने पानी डाल दिया है, उसके ऊपर एक रिंग को रखे, इस टिन को रख देंगे स्टीम करने के लिए। कुकर का विजिल रिमूव करके इसे हम हाई फ्लेम में पाँच से छः मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। छः मिनट हो चुके हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा इडली अच्छे से कुक हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा इडली कितने अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम इसे पलटा लेंगे और इस सिलिकॉन मोल्ड को लूज करेंगे और इसे डीमोल्ड कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारी इडली में कहीं भी क्रैक्स नहीं है। क्या आप इस suprise idly के लिए तैयार हो? चलो अब हम इसे कट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारी इडली से कितनी अच्छी तरह से लावा आ रहा है सांबार का। ये देखिए दोस्तों, लग रहा है ना टेम्पटिंग। ये देखिए दोस्तों, अब हम आपको इस इडली को भी कट करके दिखाते हैं। एकदम सॉफ्ट और डिलीशियस। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपकी रेसिपी कैसे बना। Till then take care and bye.